अध्याय तीन, एक चर का द्विघात समीकरण, QUADRATIC EQUATION। परिचय, इंट्रोडक्शन। एक व्यक्ति अपनी जमीन के किसी भाग में 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल का एक ऐसा आयताकार बगीचा बनाना चाहता है जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से दुगुनी हो। व्यक्ति को बगीचे की लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी चाहिए? यदि बगीचे की चौड़ाई को x मीटर मान लिया जाए तब उसकी लंबाई 2x मीटर होगी। चूंकि बगीचा आयताकार है, अतः बगीचे का क्षेत्रफल बराबर होगा बगीचे की लंबाई गुणित बगीचे की चौड़ाई, यानी 800 बराबर 2x गुणित x, या हम कह सकते हैं 800 बटे दो बराबर x का वर्ग या x का वर्ग बराबर 400। इसे हल करने पर मिलेगा x का वर्ग बराबर 20 का वर्ग। पक्षांतर करने पर प्राप्त होगा x का वर्ग ऋण 20 का वर्ग बराबर शून्य। समीकरण एक, x के जिन मानों के लिए समीकरण एक के दोनों पक्ष बराबर होंगे वे मान ही बगीचे की चौड़ाई को दर्शाएंगे और चौड़ाई पता होने पर बगीचे की लंबाई भी मालूम हो जाएगी। सवाल को बीजी रूप में लिखना। हमने देखा कि x का वर्ग ऋण 20 का वर्ग बराबर शून्य से x का मान पता कर सकते हैं। यह समीकरण दरअसल दिए गए सवाल में दिखाई गई परिस्थिति का बीजी निरूपण है। आइए हम कुछ और परिस्थितियों की चर्चा करें और उनके बीजी रूप का अवलोकन करें। नरेश को अपने घर के सामने 500 वर्ग मीटर क्षेत्रफल वाली एक समकोण त्रिभुजाकार क्यारी बनवानी है, जिसमें वह आधार भुजा की लंबाई शीर्ष लंब की लंबाई से 30 मीटर अधिक रखना चाहता है। क्यारी का आकार क्या होना चाहिए, यह जानने के लिए हम शीर्ष लंब की लंबाई को x मीटर माने, तब आधार भुजा की लंबाई x धन 30 मीटर होनी चाहिए। चूंकि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणित शीर्ष लंब की लंबाई गुणित आधार भुजा की लंबाई, तो इससे हमें मिलेगा 500 बराबर एक बटे दो गुणित x गुणित कोष्टक में x धन 30। हल करने पर 500 गुणित दो बराबर x का वर्ग धन तीस एक्स। पक्षांतर करने पर हमें प्राप्त होगा x का वर्ग धन तीस एक्स ऋण एक हजार बराबर शून्य। समीकरण दो। समीकरण दो प्रश्न का बीजी रूप है। X के जिन मानों के लिए समीकरण दो के दोनों पक्ष बराबर होंगे, वे मान ही त्रिभुजाकार क्यारी के शीर्ष लंब की माप होंगे। द्विघात समीकरण।
पूर्व के दोनों बीजी निरूपण में x की अधिकतम घात दो है। इस द्विघाती बहुपद को शामिल करते हुए एक बीजी समीकरण मिलता है, जिससे हम हल ढूंढ सकते हैं। ऐसे ही कुछ उदाहरण हम आगे देखेंगे। अब हम इस कथन पर विचार करते हैं। दो क्रमागत संख्याओं का गुणनफल शून्य है। यदि पहली संख्या x हो, तब दूसरी संख्या x धन एक होगी। इसलिए x गुणित कोष्टक में x धन एक बराबर शून्य। हल करने पर प्राप्त होगा x का वर्ग धन x बराबर शून्य। समीकरण तीन। समीकरण एक, दो, तीन में आप देख रहे हैं कि इनमें से प्रत्येक में केवल एक चर है और उसकी अधिकतम घात दो है। प्रत्येक समीकरण में ऐसा एक पद अनिवार्य रूप से उपस्थित है जिसकी घात दो है। ये सभी एक चर के द्विघात समीकरण हैं। आप जानते हैं कि बहुपद ax का वर्ग धन bx धन c घात दो का एक चर का बहुपद है, जहां a, b, c वास्तविक संख्याएं और a का मान शून्य नहीं है। इसे द्विघाती बहुपद कहते हैं। इस द्विघाती बहुपद को शून्य के बराबर रखने पर यह एक समीकरण बन जाता है, अर्थात ax का वर्ग धन bx धन c बराबर शून्य। चूंकि समीकरण में एक ही चर है तथा चर की अधिकतम घात दो है, अतः इसे एक चर का द्विघात समीकरण कहा जाता है। यह द्विघात समीकरण या वर्ग समीकरण का मानक या व्यापक रूप है। कुछ और द्विघात समीकरण यहाँ दिए गए हैं। पहला, x का वर्ग ऋण दो एक्स बराबर शून्य। दूसरा, कोष्टक में x धन एक गुणित कोष्टक में x धन दो बराबर शून्य। तीसरा, x का वर्ग बराबर शून्य। चौथा, x का वर्ग ऋण नौ बराबर शून्य। पांचवा, z का वर्ग धन तीन बराबर शून्य। छठवां, x का वर्ग ऋण वर्गमूल पाँच गुणित x धन छः बराबर शून्य। सातवां, तीन वाई का वर्ग धन छः वाई धन छः बराबर शून्य। आठवां, x ऋण दो पूरे का वर्ग बराबर शून्य। नौवां, तीन एम ऋण दो एम का वर्ग धन पाँच बराबर शून्य। X वर्ग ऋण पाँच वर्गमूल x धन तीन बराबर शून्य द्विघात या वर्ग समीकरण नहीं है, क्योंकि समीकरण का बायां भाग बहुपद नहीं है।
करके देखें। इनमें से एक चर का द्विघात या वर्ग समीकरण चुनिए। पहला, x का वर्ग ऋण तीन एक्स बराबर शून्य। दूसरा, ऋण तीन एक्स का वर्ग ऋण दो का वर्ग बराबर शून्य। तीसरा, x धन दो बराबर शून्य। चौथा, x का वर्ग धन y बराबर नौ। पांचवा, x का वर्ग धन नौ बराबर शून्य। छठवां, x धन पाँच वाई बराबर शून्य। सातवां, कोष्टक में x ऋण एक गुणित कोष्टक में x धन दो बराबर शून्य। आठवां, x का वर्ग धन दो गुणित वर्गमूल x ऋण एक बराबर शून्य। नौवां, x ऋण तीन पूरे का वर्ग बराबर शून्य। दसवां, x गुणित कोष्टक में x ऋण पाँच बराबर शून्य। ग्यारहवां, x का वर्ग धन वर्गमूल पाँच गुणित x धन तीन बराबर शून्य। बारहवां, y का वर्ग ऋण z का वर्ग धन तीन बराबर शून्य। तेरहवां, x का वर्ग ऋण तीन गुणित वर्गमूल x धन दो बराबर शून्य। चौदहवां, x का वर्ग ऋण वर्गमूल तीन गुणित x धन दो बराबर शून्य। पंद्रहवां, कोष्टक में x धन एक गुणित कोष्टक में x धन पाँच बराबर शून्य।